दोस्तों दर्शन दुदलकर ने मुझे काफी दिन पहले ब्लो से रिलेटेट कुछ फ्रेजेस पूछे थे ब्लो से रिलेटेट कम से कम चार फ्रेजेस हैं जो बहुत ही इंपोर्टेंट है आज हम लोग समझते हैं कि उस फ्रेजेस काम लोग कैसे करेंगे उसका मिनिंग और उसका सेंटेस्मिकिंग या सारी बात है तो मैं आपको समझाने वाला हूँ तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप मेरे वीडियो में शुरू संतक रहें उसकी एक एक बात को समझ दिये और वीडियो देखने के बाद बहुत से लोगों को शेयर करें जिसे हर कोई इस पकार का सेंटेंस बनाना सिख जाए और अगर आप मेरे चेनल में नह हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पकार के में धेरो टॉपिक लेकि आने वाला जो हमारे इंग्लिश को डेकर टी ऑफिक्टी इंप्रेस से बना देजी दोस्तों चालू करें वह फ्रेज है ब्लो और ब्लो अवे ब्लो आफ एंड ब्लो अपार्ट यह चा इंपर्टन हो जाता है कम महत्वका हो जाता है धीरे धीरे शान्त पड़ जाता है धीमा पड़ जाता है एंड्स अप और फॉर्गटन शान्त हो जाता है और उसको भुला दिया जाता है थमना या शान्त होना इस सेंस में आ रहा है अब देखते हैं इसका पहला सेंटेंस द वरोसा था कि उनका विवाद कुछ समय बाद शान्त पढ़ जाएगा, मुझे पुरा भरोसा था कि उनका आर्गुमेंट, उनकी जो बहस थी, वो कुछ समय बाद थंडी पढ़ जाएगी, शान्त पढ़ जाएगी, थम जाएगी, लेकिन नहीं, उनका विवाद तो और बढ़ यहां पर आ रहा है थमना या शान्त हो जाना इस सेंस में आ रहा है next the tension between mom and papa will blow over very soon the tension between mom and papa will blow over very soon mummye और papa के बीच का जो तनाव है बहुत जल्द दूर हो जाएगा बहुत जल्द शान्त हो जाएगा थम जाएगा मुझे ऐसा उमीद है कि यह धीरे धीरे शान्त हो जाएगा थम जाएगा रुख जाएगा इस सेंस में आ रहा है the wind अभि यहां देखे थ्रोब नए अर्थ में आ रहा है the wind blew over the old tree The wind blew over the old tree एक पुराने पेड को हवा ने उखार फेका एक पुराने पेड को हवा ने उखार फेका अप्रूटिट कर दिया Next, the teen shade was blown over in bad storm The teen shade was blown over in bad storm एक बुरे तुफान में, एक भेंकर तुफान में जो teen का जो shed लगा हुआ था उपर वह उड़ गया तहस नहस हो गया, बरबाद हो गया एक खतरनाक तुफान में तो teen shade था वह तहस नहस हो गया था या क्या हो गया था तहस नहस हो गया था या उड़ गया था ये sense में आएगा ये दो अर्थ हम लोग ने देखे दोस्तों एक थम जाना, एक तेहस नहस हो जाना, बरबाद हो जाना, जिसको हम लोग कहेंगे हटाना, उला देना या प्रभावित होना, अब इसके sentences से हमें killer होएगा कि हम लोग इसको कैसी use करेंगे, देखते हैं, तो पहला sentence है, she swissed on the fan to blow the smoke away, उसने फेन चालू किया, पंका चालू किया, जिससे जो धुआ है, वो बाहर चला जाए, धुए को बाहर करने के लिए उसने फेन को आउन किया, रीमू के sentence में आ रहा है, धुए को हटाने के लिए, दूर करने के लिए उसने फेन को आउन किया, पंके को चालू किया, next I was blown away by her song I was blown away by her song, मैं उसके गाने से प्रभावित हुआ उसका गाना इतना मधूर था, इतना melodious था, इतना अच्छा था कि मैं उसके गाने से प्रभावित हुआ, यहां पर impressed by के sense मारा है, कि I was blown away by her song उसके song से मैं एकदम impressed हो गया, एकदम excited हो गया, बहुत मधूर गाना गाती है, yeah, next sentence, we really blew away that team, यह defeated के sense में आ रहा है, हमने उस team को सच्मुच में हरा दिया, दोस्तों यह तीन नंबर होगा, हमने उस team को सच्मुच में हरा दिया, we really blew away that team, defeated के sense में आ रहा है, तो blow away का मतब defeat भी होता है, किसी को हराना, your way of talking, your way of talking blows me away, आपके बोलने का तरीका मुझे प्रभावित करता है, यह प्रभावित करने के sense में आ रहा है, your way of talking blows me away, मुझे बहुत प्रभावित करता आपके बोलने का जो तरीका है, आपके चलने का तरीका, आपका बात करने का तरीका, आपके प्रेजंटेशन का तरीका है, ये मुझे प्रभावित करता है, it blows me away. अब ये तो हमारा फिनिश हो चुका है, अब हम लोग आजाते हैं, blow off, O double F, blow off का मतलब होता है, ignore, remove, destroy, इतने sense में आ रहा है, और समझने इसका sentence making क्या होगा, देखते हैं, पहला sentence, I wanted to meet her, मैं उससे मिलना चाहता था, I wanted to meet her, but she blew me off, पर उसने मेरा, मेरी उपेच्छा की, उसने मुझे ignore किया, I wanted to meet her, but she blew me off, पर उसने मेरी उपेच्छा की, इस sense में आ रहा है दोस्तों, ignored के sense में आ रहा है यहाँ पर, number two, I blew off my class and went to hang out, I blew off my class and went to hang out, मैंने अपनी class छोड़ दी और घुमने चला गया, यहाँ पर छोड़ने के sense में आ रहा है, या ignore कर दी, मैंने अपनी class क पर दी और मैं घुमने चला गया, तो I blew off my class and went to hang out, घुमने चला गया, next, the roof blew off in the storm, यहाँ पर उडने के sense में आ रहा है, destroy होने के sense में आ रहा है, कि तुफान ने छट को उड़ा दिया, या तुफान ने छट को बरबाद कर दिया के sense में आ रहा है, yes, यहाँ पर बरबाद कर आ रहा है, अब देखते हैं आगे, blow apart, blow apart का मतब होता है, destroy and explode, तो बहुंच जगा पर destroy and explode, तो blow off, blow away, blow apart में तो आई रहा है, यहाँ पर देखते हैं क्या मतब हो रहा है, कि the plane was blown apart by a terrorist, the plane was blown apart by a terrorist, आतंगवादी के द्वारा plane को उड़ा दिया गया, आतंगवादी के द्वारा plane को, plane में धमाका किया गया, उसको उला दिया गया, इसको explode किया गया, धमाकों से उसे उला दिया गया, यह sense में आ सकता है, this letter blew apart the myths of their perfect relationship, यहाँ पर हो गया, समाप कर देना, या बरबाद कर देना, या कोई चीज़ सामने लाना, कोई सच्चाई सा यह अर्थ में आएगा, कि this letter blew apart the myth, इस पत्र ने अउधार्ना को हटा दिया, इस पत्र ने अउधार्ना को समाप कर दिया, आप their perfect relationship कि उनके बीच में बहुत अच्छे रिष्टे हैं, इस letter ने सब कुछ खोल के रख दिया, कि उनके बीच में perfect relationship है, कि उनका जो रिष्टा है उनका जो नाता है, वो perfect relationship है, तो इस पत्र ने सब कुछ खोल के रख दिया, सब कुछ एक्स्पोज कर दिया, सब कुछ बर्माद कर दिया, तो ये sense में है, ये सारे जो words बहुत important थे, दर्शन दुदलकर मुझे उम्मीद है कि आपका जो doubt था, वो इसमें clear हो गया होगा, और हमारे English को decorative effective impressive बना देगी, और हमारी भार्षा में चार्चन लगा देगी दोस्तों, तो इस पार के phrases mostly newspaper में आ जाते हैं, और हमने समझ नहीं पाते हैं कि इसका sentences क्या होगा, इसका sentence making क्या होगा, और confused बहाते हैं, दोस्तों मैं तो कहुंगा कि phrases को हमें याद ही करना क्योंकि phrase को हमें याद करके समझ के बोलने की कोशिच करनी पड़ेगी, बीना समझ के आप बोलने की कोशिच करेंगे या लिखने की कोशिच करेंगे तो सब गरबड़ गाएगा, so first practice then speak up before the people, और वीडियो छोड़ने के पहले आप इसका skin shot ले सकते हैं, या, thank you very much, मेरे वी कर दीजिए, बहुत जल्द मिलेंगे इसी परकार की नए कुशिच के साथ, आपके और मेरे डाउट के साथ, धन्यवाद, thank you very much.